friends, hello friends welcome to my channel तो friends आज मैं आपको बहुती अच्छी सोक्स बताऊँगी ankle length की सोक्स है ये बहुती easy है और बहुती आराम से बन जाती है उन भी बहुत कम लगते हैं और इसका सारा step by step बीडियो में आपको बताऊँगी तो friends इस बीडियो को पूरा लाश्ट तक देखिएगा एक तो एंकल लेंद की है और बहुत ही सिंपल है आराम से बन जाती है और उन भी बहुत ही कम लगती है चार से पांच नंबर का है ये और उन है स्टेचबल है तो ये थोड़ा छोटा बड़ा भी आराम से अर्जेस हो जाता है तो फ्रेंड्स आईए स्टार्ट करते है तो ये देखिए बने सलाई में फंदे डालके 10 सलाई बिन लिए है 46 फंदे हमने डाले 46 फंदे टोटल 46 फंदे डालके और 10 रोज 10 सलाई हमने बिन लिए है मतलब लाइन एक तो तीन चार पांच इतना आप बिन लिजे इसके बाद देखिए अब हम दूसरा कलर लगाएंगे उल्टे की तरफ से देखिए दूसरा कलर लगाएंगे हम सारी सलाई को ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लेंगे तो यह देखिए एक सलाई मारी यह कंप्लीट होगे इस कलर से तो 46 फंदे हैं हमारे तो बीच के 2 फंदे छोड़कर 22 फंदे इधर और 22 फंदे इधर तो पहले हम 22 फंदे को सीधा बुनेंगे देखिए एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 तो यह देखिए 22 फंदे हमारे हो गए और यह दो फंदे हमारे बचे तो धागे को आगे करेंगे इस दो फंदे में हमको जाली बुनने हैं सीधा बुने फिर धागे को आगे किये और सीधा बुने अब क्या करेंगे 22 फंदे बिनने के बाद दो जाली डाले और फिर हम यह 22 फंदे पूरा टोटल बुन लेंगे और इसके बाद उल्टे की तरफ हमको उल्टा उल्टा बुनना है फिर शीधे की तरफ हम आपको पताते ह तो यह देखिए हो गई दो सलाई इमारी अब यह देखिए एक बार और देख लिजिए जाली तो आपको समझ में आ जाएगा जाली को हमको थोड़ा सीधा नहीं ले जाना है थोड़ा तिर्चा तिर्चा ले जाना है तो एक बार आप थोड़ा सा देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा और फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा बनके ये तयार होता है मैंने आपको पहले ही दिखा दिया कि कितना अच्छा लगता है और फ्रेंड्स ये वीडियो लाश्ट तक देखिएगा क्योंकि लाश्ट में मैं आपको बहुत ही इंपोर्टन बात बताऊंगी ये देखिए अब ये देखिए एक ये बीच का फंदा हो गया और एक इधर से हो गया तब जाली डालेंगे एक फंदा बुना दो फंदा बुना और तीन फंदा बुना इसके बाद हम जाली डालेंगे मतलब जाली को हमको बिनना है पर जाली को बुनको इधर भी हम डालेंगे जाली और इधर भी तीन हो गया फिर पांच होगा ऐसे ऐसे जाली हमारी ऐसे तीच्छा होता चला जाएगा मैं आपको दिखा देती हूँ यह देखिये जैसे मैंने इसमें डाला है पहले तीन फिर पांच प्रकार से हम छे जाली बनाएंगे फिर यहां हम आपको बताते हैं तो यह देखिए छाली हमारी बन गई एक दो टीन चार पाँच एक छे जब छठी जाली हम बनाएंगे तो यहां से फिर कलर को चेंज करेंगे अब हम यह वाला कलर लगा लेंगे इस कलर को लगा के पूरी रो हम पूरी सलाई को ऐसे ही एक सलाई बुलेंगे कम्प्रीट हो गई अब यह देखिए अब इसको हम यहाँ जाली तक जाली तक बुनते हैं जाली तक हमारे उतना ही फंदे आएंगे जितना पहले आये थे 22 फंदे तो यह देखिए जाली तक हम बुल लिए अब क्या करेंगे हम को यही के सेंटर पर ही हमको फिर से जाली डालने हैं तो क्या करेंगे वही छे जाली हम बनाए हैं तो 6 फंदे हमारे बढ़े हुए हैं छे फंद हम बुनेंगे एक दू तीन चार पांच एक छे छे फंद हो गए अब ये देखिए बीच का पूरी लाइन हमारी से अब यहां हमको जाली डालना है जाली मैंने जैसे आपको पहले बताया था धागे को आगे करेंगे और सिधा बुनेंगे यह हो गए फिर हमारी बीच में जाली पड़ गई फिर हमाज जैसे ऐसे बुने हैं ऐसे बुनेंगे तो एक इस कलर से एक इस कलर से फिर एक इस मतलब दो इस कलर से और एक इस कलर से तीन जाली हम बना के फिर आपको बताते हैं यह देखिए मैंने बना लिया तीन जाली अब क्या करेंगे ध्यान से देखिएगा अब हम इस कलर से पूरा उल्टा उल्टा बनाएंगे दो सलाई एक उल्टे की तरफ हम पूरी सलाई को ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लेंगे तो देखिए वह सलाई हमने उल्टा उल्टा बुन लिया अब एक सलाई हम सीधा सीधा बुनेंगे बिल्कुल यहाँ जाली वाली कुछ नहीं डालेंगे कि पूरी रोख को हम ऐसे ही कि बुन लेंगे इसके बाद हम आपको पताते हैं तो यह देखिए हम complete कर लिए धूसराय मतलब एक उल्टे की तरफ से और सीधे की तरफ से इसमें यह देखिए हमने कहीं जाली ओली नहीं डाली है तो टोटल हमारी सलाई में जितने जाली के फंदे बढ़े हुए है यहां मारा 46 था 46 अब यहां हो गया 82 फंदे टोटल अब इसका क्या करेंगे हम दोनों का 50-50 में डिवाइड करेंगे आधे-ाधे पार्ट में मतलब 41 41 फंदे को हम एक साइड बिनेंगे 40 फंदे को हम एक साइड बुनेंगे एक साथ नहीं बुनना है तो यह देखिए कम्प्लीट हो गई यह आधा मैंने इधर बिन लिया और आधा इधर अब हमारा कम्प्लीट हो गया अब हम आपको सिलना बताते हैं तो यह देखिए सॉक्स को पहले हम यहां से यहां तक सिलेंगे यहां तक यह तो पहले इसको हम यहां से यहां तक पूरा सिल लेंगे यहां तक सिल लिए अब देखिए अब इसको हम यहां तक सिलेंगे मतब जितना हमारा इधर खुला हुआ है इतना ही इधर रोक के रखना है इतना इतना हमको सिल लेना है तो यहां तक सिलने के बाद देखिए यहां तक सिल लिए अब इसके बाद हम यहां से ऐसे कर देंगे यह यह इसको ऐसे सिल देंगे इसको ऐसे कितने आसानी से बन गया फ्रेंट्स आप खुदी देख सकते हो और बड़े ही आराम से बन जाती है बहुत अच्छी फिटिंग भी आती है मैंने इसमें आपको इससे भी सारा स्टिप बाई स्टिप बता दिया है और भी मैंने बनाए हैं और भी जूती और यह सौक्स इंकर लेन्थी की सौक्स संगूठे वाली और भी बनाए है बच्चों की मैंने और भी अप्लोड किया है तो प्लेज आप वहां से देख लेना और फ्रेंड्स इसको ट्राय जरूर करिए ट्राय करिए और हमको बताईए कि आपको कैसे लगा हो गई इसको हम सीधा करते हैं कि इतना अच्छा फ्रेंड्स बनके रेडी हो गया आप देख सकते हो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाऊंगी बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है और इसमें खास बात तो यह है कि आप इसे आप एक कलर से भी बना सकते हो दो कलर तीन कलर जिस कलर से बनाना चाहे हो आप बनाओ दो कलर से बनाना तो इतना आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ दो सलाई इस्टर बनाने के बाद ही आप इसको 14 सलाई बनाओ ताकि क्या होगा सिलने के बाद ये पता ना चले बिलकुल भी ये देखिए तब ही मैं आपको पहन के दिखाते हूँ तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा बंके तयार हुआ है आप खुद ही देख सकते हो तो फ्रेंड्स आप इसे ट्राय जरूर करिए ट्राय करिए और हमें बताईए कि आपको ये कैसे लगा और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर भी करिए वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें टेक केर बाबाई